Adolescent Future Orientation, इसमें एक इंटीग्रेटेड मॉडल हम पेश करेंगे कि कल्चरल और इकोलॉजिकल पर्सपेक्टिव इसमें क्या है। इकोलॉजिकल एनवायरनमेंट से रिलेटेड होता है और कल्चर उसमें रहने वाले लोगों से। फ्यूचर की ओरिएंटेशन का मतलब यह है कि वो इमेज जो अपने मुस्तकबिल के बारे में कोई रखता है। अब ये जो ग्राउंड है जिस पे हम खड़े हैं एक तरह से, वो ये है कि मैं आज जो हूँ मैं अपने मुस्तकबिल में क्या बनूँगा और क्या करना चाहती या चाहता हूँ। उसका फ़ायदा ये होता है कि हम अपने लिए गोल और मकासद बनाते हैं और उनके हिसाब से कोई मंसूबाबंदी या प्लानिंग करते हैं। ये एक बहुत इम्पॉर्टेंट डेवलपमेंटल टास्क है जब एडोलसेंट यानी वो बच्चे जो टीन एज जिसको हम कहते हैं, वो बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह, सोलह, सत्रह और अठारह की उम्र जो है उसमें वो अपने फ्यूचर के बारे में जो मकासद बना रहे होते हैं और उसके हिसाब से जो प्लानिंग कर रहे होते हैं, चाहे वो पढ़ाई है, चाहे वो हॉबी है, चाहे वो किसी चीज़ में सोशली शामिल होना है, ये एक इम्पॉर्टेंट डेवलपमेंटल स्टेज है। माँ बाप का इसमें बहुत असर होता है, बहुत से तरीक़ों से वो बच्चों के मुस्तकबिल की फॉर्मेशन करते हैं, उनके गोल्स की, उनकी ओरिएंटेशन यानी उनकी सिमत मुतय्यन करने में माँ बाप का बहुत रोल होता है। पेरेंटिंग का स्टाइल क्या है? वो बात समझा के हुक्म देते हैं या महज हुक्म की ओबीडियंस कहते हैं? वो बच्चों में मोटिवेशन कैसे पैदा करते हैं? इससे बच्चे के फ्यूचर की जो डायरेक्शन है उसमें उसके अंदर जो गोल सेटिंग है, जो वो अपने मकसद में क्लियर होता है, इसमें पेरेंट्स के जो स्टाइल हैं बच्चों के साथ उसका बड़ा रोल होता है। इसीलिए ये जो एज है इसे बड़ा क्रूशल कहा जाता है कि बच्चा किधर को देख रहा है, और वो एक कंफ्यूजन की स्टेज होती है बारह तेरह साल की उम्र तक, और जैसे जैसे वो क्लियर होते जाते हैं वैसे वैसे उनके मकासद भी क्लियर होते जाते हैं कि उन्हें क्या करना है और वो अपने लिए ज़िंदगी में या आखिरत में क्या तलाश कर रहे हैं।